हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं नेशनल एल्यूमिनियम लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो नेशनल एल्यूमिनियम में आप देख रहे हो कि स्टॉक कंसिस्टेंटली तेजी दिखा रहा है, धीरे धीरे चल रहा है, बट कहीं ना कहीं अपवर्ड मोमेंटम के साथ ऊपर की दिशा ही पकड़े हुए है। तो एज इन आप ये नहीं कह सकते कि स्टॉक बेयरिश हैगा, बट स्लो मोमेंटम है आप ऊपर की दिशा में। यहाँ पे आज देखें जो अपन को सेलिंग देखने को मिले ऊपर की दिशा में, वो रही है 163 के अराउंड। तो 163 के ऊपर स्टॉक जा नहीं पाया, ये अपना ऊपर सेलर सबसे ज़्यादा एक्टिव थे। नीचे की दिशा में जो बान को बायर्स देखने को मिले वो आज रहे 154 से। तो कल भी आप देखें, कल अपन को सेलिंग कल भी देखने को मिली थी। आप इस कैंडल को अगर नोटिस करें तो दोनों ही दिन की कैंडल कल भी, और वहां पे आप देखें तो अगर सेकंड फैब की जो लास्ट कैंडल है वो भी कहीं ना कहीं बियरिश थी ऊपर से। तो सेलर्स एक्टिव काफ़ी ऊपर की दिशा में, इसीलिए ये ऊपर सेल ऑफ ज़्यादा देखने को मिल रहा है। बट आज के दिन कहीं ना कहीं ज़्यादा अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। आज स्टॉक कहीं ना कहीं पाँच परसेंट के अपवर्ड मोमेंटम के साथ ऊपर की दिशा पकड़ी। अब क्या होगा कल वो देखते हैं। यहाँ पे देखें बायर्स एक्टिवनेस सही देखने को मिली, स्टॉक सस्टेन भी कर गया साइकोलॉजिकल लेवल जो कि 150 का था वो भी सस्टेन हो गया। तो अब स्टॉक ऊपर की दिशा जब पकड़ेगा तो बाय टुमारो अपना जो ऊपर की दिशा में पहला टारगेट होगा अब वो रहेगा 170। अगर कल स्टॉक बुलिश होता है फिर से 170 के बाद नेक्स्ट टारगेट रहेगा 175, क्योंकि स्टॉक आप देखें तो बड़ी तेजी नहीं दिखा रहा है, जैसे बड़ी कैंडल बनी हो यहाँ पर, क्योंकि स्टॉक छोटी छोटी कैंडल्स बना रहा है। तो अगर कल स्टॉक फिर से अपना मूव करता है यहाँ से तीन से चार परसेंट तो अपन को देखने को मिलेगा 170 का लेवल, और नेक्स्ट फोर परसेंट में आप देख लें तो अपन को मिल जाएगा 175 का। तो स्टॉक अगर तीन से चार परसेंट दो दिन मूव कर जाता है तो 175 पे अपन को लेवल देखने को मिलेगा। 175 ही क्यों? क्योंकि वो एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो ऑब्वियसली सेलर्स एक्टिव यहाँ पे ज़्यादा होंगे, तो यहाँ पे फिर सेलर्स स्टॉक को गिराने की कोशिश करेंगे, इसीलिए 175 वो सस्टेन हो जाता है तो फिर ऑब्वियसली टारगेट 180, 185 और जल्दी ही आपको 200 के टारगेट भी देखने को मिलेंगे। तो स्टॉक सही चल रहा है, कोई ऊपर की ऊपर की दिशा में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी आप देखें स्टॉक बुलिश अगर डेली वीकली एंड मंथली पे, बस यहाँ पे ये थोड़ा जो पुल बैक रहा था और साइडवेज का मोमेंटम था, ये पूरा जो फेज रहा था ये निकल गया। अब ये फेज भी मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, क्यों था? क्योंकि यहाँ पे देखें ऑल टाइम हाई के करीब था स्टॉक। स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई था पहले वो 141 था 2008 में, इसीलिए यहाँ पे स्टॉक को निकलने में दिक्कत हुई इस जोन के आसपास, यहाँ भी दिक्कत हो रही थी और सेम यहाँ भी हुई, इसीलिए ये बार बार जो ऑल टाइम हाई था वो बहुत पुराना था कहीं ना कहीं, इसीलिए बायर्स एक्टिव हो नहीं पा रहे थे सही से। उनको ये था कि कहीं फिर से फॉल ना हो जाए नीचे, और नेशनल एल्यूमिनियम का फॉल होने का मतलब कि अगर नीचे की दिशा वो एक बार पकड़ ले तो काफ़ी लंबे समय तक साइडवेज रहता है, इसीलिए ये पैनिक वाला सिनेरियो था। फाइनली वो निकल गया, स्टॉक ने 150 का लेवल भी सस्टेन कर लिया, तो अब स्टॉक अच्छा चलने वाला है आने वाले दिनों में।
बात कर लेते हैं कि स्टॉक में सपोर्ट कहाँ रहेंगे। तो सपोर्ट की जब बात आती है तो फिर आप देखिए कि पहला सपोर्ट जो अपना नीचे की दिशा में रहेगा वो रहेगा यहाँ से 160, एक शॉर्ट शॉर्ट टर्म सपोर्ट रहेगा यहाँ 160 160 सस्टेन कर लेता है तो next support in the same line will be somewhere around 154, जहाँ से आज बुलिश हुआ है। और फिर तीसरा सपोर्ट जो रहेगा 150 के पास रहेगा, यहाँ पे 150 पे इसीलिए क्योंकि वो एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इसीलिए। तो ये अपने शॉर्ट टर्म सपोर्ट हो गए यहाँ पे, और ये अपनी रेजिस्टेंस या फिर आप टारगेट कह सकते हैं। तो ऐसा चलेगा नेशनल एल्यूमिनियम आपका कल के दिन। तो बस थोड़ा सब्र रखिएगा और धीरे धीरे ही स्टॉक जाएगा, कोई बड़ी तेज़ी नहीं देखने को मिलेगा। स्टॉक जैसा मोमेंटम पकड़ के चलता था तीन से चार परसेंट का, वही मोमेंटम धीरे धीरे स्टॉक ऊपर की दिशा में यूज़ करते हुए नजर आते हुए देखने को मिलेगा। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.